असलाम वालेकूल सभी भाईयों को जैसा कि आप सभी को पता था पिछले तीन दिन से जो गरीब महरम है बेटी की साधी थी और ये एक बिद्वा थी साथियों ने एक मुहिम चलाई सोसल मीडिया के माध्यम से और ओफलाइन भी मदद हुई सोसल मीडिया के माध्यम से आप ब 790 रुपे की मदद हुई उसके अलावा जो ओफलाइन जो मदद थी 20,600 रुपे जो काला घाटा के हमारे साथी है जावेद भाई है वकीन साभ है तारिप भाई है सोयब सरपंच है इनका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद उसके अलावा 8000 रुपे की ज इन लोगों ने यहां आकर मदद की है नगत पेसे दे कर मदद की है तो इनका बारंबार इनको दिल से सल्यूट है बहुत बहुत इनका शुक्रिया इसके अलावा 11,160 रुपे की नगत जो सोशल एमपलोई ग्रूप है जो हमारे तमाम जवान साथी है उन्होंने ये मदद की है और आज सुबह ही वो रासी इनके पास पहुची है तो इस तरीके से जो खुल मिला के जो टोटल मदद हुई है वो एक लाग 12,550 रुपे की मदद हुई है और ये मदद महस तीन दिन में हुई है आज आप यकीन मानिये इनकी चेहरे पे जो खुसी है उस खुसी का रास और उस खुसी की जो पहचान है वो आप लोगों के सहयोग से आप लोगों के मदद से हुई है इस तर पे अगर हम देखे जाए आज सोसल वीडिया का दोर है और हमारे नोजवान जो साती है वो बड़े जागरूख है और अच्छी पहल ये चल रही है तो इसलिए मैं तमाम इलाके के साथियों से गुजारिश करूँगा इस तरीके से आप भरपूर मदद करते रहे ये बहुत जरूरी है आज हमारी वेहन और इनकी जो बेटी है उनकी शादी है और रुकसती है इस तरीके के शेकड़ोर हजारों परिवार हमारे मेवा छेत्र में है जो यकीड़न स सक्षम नहीं है लेकिन मजबूरी होती है तो हम सभी लोगों को ऐसे कामों में बढ़ चड़कर मजबूती के साथ आगया आना चाहिए और बिल्कुल जो भी हम सरीयोगदान हो जो भी करना चाहता है इस तरीके से करते रहे आप पता नहीं क्यों कितने ही परिवारों को घु सकते हैं यह सब हम सभी साथी था की रजा के लिए और इस पेटी के लिए यह सभी सेयोग किया है और इसमें आप सभी लोगों का भरपूर सेयोग है जो साथी किसी कारण से अगर मदद नहीं कर पाए उनका भी हम दिल से शुक्रिया करते हैं कि आगे आने वाले समय में वो 2550 रुपे की मदद हुई है इसका आपको बारंबार शुक्रिया और एक बार यही गुजारी से कि आप मजबूती से एस अच्छे काम करते रहेंगे और हर एक अच्छे काम में अपना योगदान निभात रहेंगे पूरे खानपूर गाउं की तरफ से मैं जितने भी जिन ल बेटी और पहन इस कौम की बेटी के लिए हैं ऐसे हम सब को भी जाना चाहिए और इस तरीके से मदद करनी चाहिए बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत जन्निवाद